Uh, Hello student, uh, good morning. I am Atul Kumar Vaid, faculty of department of civil engineering, S I R T Bhopal. तो आज हम डिस्कस करेंगे, लास्ट टाइम हमने कुछ एक्सपेरिमेंट डिस्कस किए थे इन लेबोरेटरी। आज हम ऑनलाइन डिस्कस करेंगे कुछ प्रैक्टिकल्स। तो इसमें हम आज हम कंक्रीट के कुछ टेस्ट डिस्कस करेंगे यहाँ पर, वो किस लिए इम्पोर्टेंट हैं, उनका रोल क्या होता है इन फील्ड, तो हम सभी की बात करेंगे उसमें। ओके, तो आज हम इसमें देख रहे हैं एक्सपेरिमेंट नंबर सिक्स। ओके, आज का जो अपना लेक्चर है वो किस तो उस पर है, ये एक्सपेरिमेंट है और इसका नंबर क्या है, सिक्स नंबर का। तो आप ये सीरीज में भी देख सकते हैं। तो जो एक्सपेरिमेंट नंबर सिक्स है, इसका जो मेन ऑब्जेक्ट है वो क्या है, determination workability of fresh concrete by slump cone test. तो आप पहले ये समझ लीजिए कि जो वर्केबिलिटी है ये क्या है। यदि हम वर्केबिलिटी का सिंपल सा मीनिंग देखें तो देखिए टू वर्ड से मिलकर बना है वर्केबिलिटी, वर्क प्लस एबिलिटी, मतलब कार्य करने की क्षमता। तो जिस टाइम पर हम कंक्रीट बनाते हैं, देखिए पूरा प्रोसेस समझना है आपको कि वर्केबिलिटी है क्या, क्यों चेक करना है। जिस टाइम पर हम कंक्रीट बनाते हैं, फ्रेश कंक्रीट होता है, तो वर्केबिलिटी मतलब स्टार्टिंग से बनाने से लेकर उसको प्लेसिंग तक, ट्रांसपोर्टेशन प्लेसिंग तक प्रॉपर वर्क करे और विदाउट सिग्रेशन और ब्लीडिंग की वजह से, तो प्रॉपर वर्क करे वो मिक्सिंग से लेकर प्लेसिंग तक, इसलिए हम ये टेस्ट करेंगे वर्केबिलिटी चेक करने के लिए। तो जो फ्रेश कंक्रीट है इसकी वर्केबिलिटी चेक करने के लिए हमारे पास दो से तीन टेस्ट हैं। ओके, तो आज हम फर्स्ट टेस्ट देख रहे हैं इसमें स्लम्प कॉन टेस्ट। तो हम ये भी बता दें जो स्लम्प कॉन ए एपरेटस का भी नाम है और स्लम्प कॉन टेस्ट हम डायरेक्ट भी बोलते हैं। तो आगे हम देखेंगे इसमें प्रोसीजर कि हमें वर्केबिलिटी फाइंड आउट करना है by slump cone test of concrete. Concrete हमारा क्या होता है, mixture cement sand and aggregate. तो जो कंक्रीट आपने देखा हो जनरली यूज होता है, जैसे रोड ही बनाना है, रिजिड पेमेंट या बिल्डिंग बाइक कहीं चल रहा है तो उसमें कंक्रीट यूज होता है। आप आरसीसी मेंबर बनाते हैं, बीम बनाते हैं, कॉलम बनाते हैं, फाउंडेशन बनाते हैं, तो सभी जगह मतलब कंक्रीट यूज होता है। तो हमें उसका टेस्ट करना है तो कि बाय स्लम्प कॉन। तो इसका जो एम है ये भी यही कि हमें वर्केबिलिटी डिटरमाइन करना है। तो इसे हम हमेशा चार से पाँच टॉपिक पर बात करते हैं कि किसी एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म करने के लिए कौन कौन से वो मेन चीज़ होना चाहिए। तो इसे हम फर्स्ट देखते हैं एम, कि मीन्स जो एक्सपेरिमेंट है इसका एम क्या है, क्या पर्पज है इसका। सेकंड हम देखते हैं रिक्वायर्ड एपरेटस, कि क्या इसका रिक्वायर्ड एपरेटस है, है ना। थर्ड हम देखते हैं इसमें कुछ रेफरेंस, कुछ IS code होते हैं, हम हमेशा IS code के अकॉर्डिंग ही काम करेंगे। तो जो IS code है वो कौन सा इसमें यूज होता है।
थर्ड बात करते हैं हम प्रोसीजर, क्या प्रोसीजर है, कैसे हम इसको फील्ड पर परफॉर्म करेंगे। फोर्थ है ऑब्जर्वेशन, इसमें टेबल यूज होती है। फिफ्थ है रिजल्ट और लास्ट है डिस्कशन। मीन्स जो डिस्कशन है उसमें हमें फाइनल पता चलेगा कि जो वैल्यू आती है वो कितनी है, हम कहाँ उसको यूज कर सकते हैं। तो हम इन छह टॉपिक पर बात करना है अभी यहाँ पर। ओके, तो इसमें हम देख रहे हैं कि एम क्या है कि हमें वर्केबिलिटी फाइंड आउट करना है। देखिए बिल्कुल 8 से 10 मिनट में टेस्ट हो जाएगा परफॉर्म। अब सिंसियरली देखिए इसको, जो एम है क्या है, हमें वर्केबिलिटी फाइंड आउट करना है फ्रेश कॉन्क्रीट की, किससे, बाय slump cone Test. तो इसमें जो अब हम बात कर रहे हैं रिक्वायर्ड एपरेटस, जो रिक्वायर्ड एपरेटस हैं वो कौन-कौन से इसमें यूज होंगे। ओके, तो जो रिक्वायर्ड एपरेटस हैं इसमें सबसे पहले यूज होता है मोल्ड, इसी को हम बोलते हैं क्या, स्लम्प कॉन एपरेटस। इसका भी हम आपको साइज भी बता रहे हैं। सेकेंड यूज होता है इसमें सैम्पलिंग ट्रे, जिसमें हम सैंपल यूज करेंगे, मिक्स करेंगे। थर्ड होता है टैम्पिंग रॉड और फोर्थ होता है स्क्वायर मॉडरेट सर्वे। तो इसमें हम जो I S code use करेंगे वो कौन सा करेंगे, I S one one nine nine nineteen fifty nine. इसका जो रिवाइज फॉर्म आया है, रिफॉर्म, वो आया 2013 में, तो हम यूज करेंगे। तो हम जो रिक्वायर्ड एपरेटस है <clears throat> इसकी बात हम कर लेते हैं कि इसमें जो स्लम्प कौन होता है, किस साइज का होता है, क्योंकि यहाँ से जो क्वेश्चन है <clears throat> वो हमारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी आते हैं। जो क्वेश्चन है यहाँ पर कहाँ आते हैं, हमारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी आते हैं। तो यहाँ से आप देख रहे हैं कैसे बनते हैं कॉम्पिटेटिव एग्जाम के क्वेश्चन, हम यहाँ पर देख रहे हैं। इसमें यहाँ पर हम मोल्ड बना रहे हैं स्लम्प कॉन एपरेटस, तो उसका साइज होता है, देखिए किस सेम में आपको मिलेगा। और जनरली फील्ड पर टेस्ट परफॉर्म किया जाता है, जहाँ भी आपको कॉन्क्रीट मिले, आप कॉन्क्रीट किसी भी बैचिंग का हो, आप उसे कॉन्क्रीट लीजिए और फील्ड टेस्ट पर आराम से हो जाता है फील्ड पर। तो इसमें जो जनरली होता है कि हम एक एपरेटस देखिए कैसे बनेगा, इसमें हम एक ट्रे होता है प्लेटफॉर्म, इसमें हम इसका हम डायमेंशन ही बताते हैं अभी आपको। यदि हम इसका एबव डाया देखें, देखिए अभी हम केवल रिक्वायर्ड एपरेटस की बात कर रहे हैं। यहाँ पर यहाँ पर हम बना रहे हैं स्लम्प कॉन एपरेटस। यहाँ पर हम क्या बना रहे हैं, स्लम्प कॉन एपरेटस।
देखिए आप, ये कौन शेप में होता है, इसलिए इसका नाम क्या है, स्लम्प कॉन एपरेटस। इसका जो टॉप डाया होता है क्या होता है, ten M M dia top, और बॉटम डाया होता है ट्वेंटी एम एम, और जिसका हाइट होता है कितना होता है, थर्टी एम एम। तो इस centimetre, ten centimetre, twenty centimetre and three hundred thirty centimetre. Okay, ये टेन सेंटीमीटर, ट्वेंटी एंड थर्टी। यहाँ पर जो डायमेंशन है किसमें होंगे, ऑल डायमेंशन इन सेंटीमीटर। यदि आप इसको एम एम में करना चाहें तो क्या हो जाएगा, ये hundred M M, two hundred M M और थ्री हंड्रेड एम एम। मीन्स जो डाया है कितना होगा, टेन सेंटीमीटर, ट्वेंटी सेंट, ये टॉप डाया है, ये बॉटम डाया है और ये उसका हाइट है टोटल। यदि हम इसका जो थिकनेस देखें तो कम से कम point one six centimetre thickness हो इसकी। ये हम डायमेंशन आपको उसमें भेज देंगे आपको पीडीएफ फॉर्म में। तो देखिए ये होता है क्या हमारा फर्स्ट स्लम्प कॉन एपरेटस, जो हमने यहाँ पर आपको दिखा दिया है कि ऐसे होता है। और एक होता है सैम्पलिंग ट्रे जो 1.2 मीटर इंटू 1.2 metre into 50 M deep sampling tray जिसमें हम सैंपल रखेंगे। एक होता है टैम्पिंग रॉड, इसका जो डाया होता है टैम्पिंग रॉड का इस शेप में मिलेगा आपको। देखिए यहाँ पर लेंथ में होता है 60 सेंटीमीटर इसकी लेंथ होती है 60 सेंटीमीटर और 16 M M dia means 1.6 centimetre. तो ये टैम्पिंग रॉड होती है और सॉवेल होता है I S code. तो अब हम देखते हैं इसकी प्रोसीजर क्या है। अभी तक हमने जिसमें दो चीज़ें देखी हैं कि जो एम है किस लिए करना है, वर्केबिलिटी फाइंड आउट करना है हमें फ्रेश कॉन्क्रीट की by slump cone. Okay, required apparatus की हमने बात कर ली है, है ना। यदि आप इसको डायरेक्ट फील्ड पर करते हैं तो आपको इतनी चीज़ों की रिक्वायरमेंट होगी। अब आप डायरेक्ट, यदि आपको प्रोसीजर करना है कि डायरेक्ट आपके पास इक्विपमेंट आ गए हैं, अब आप डायरेक्ट फ्रेश कंक्रीट लीजिए किसी बैचिंग से जो कंटिन्यू काम चल रहा हो, वहाँ से आप कुछ सैंपल उठाइए और आप देखते हैं प्रोसीजर कैसे हमें फाइंड आउट करना है। तो इसमें हम सबसे पहले सैंपल की प्रिपरेशन करते हैं, उसके बाद टेस्ट प्रोसीजर। यदि आप ये लेबोरेटरी में कर रहे हैं तो पहले आपको सैंपल बनाना पड़ेगा, मीन्स आपको किसी भी ग्रेड का कंक्रीट बनाना पड़ेगा, उसमें बहुत सारे फैक्टर काम करेंगे वर्केबिलिटी के, तो पहले आपको वर्केबिलिटी पता होना चाहिए। यदि आप डायरेक्ट टेस्ट कर रहे हैं ऑन फील्ड तो आपको प्रिपरेशन जो सैंपल है वो बना हुआ मिलेगा, तो आप डायरेक्ट कंक्रीट उठाइए और डायरेक्ट हमको प्रोसीजर बता रहे हैं कैसे करना है। जो ये मोल्ड है, जैसे ये मोल्ड है, आपको जनरली इसमें जो इंटरनल इसका जो एरिया है होल रहेगा, मीन्स ये फर्स्टली क्या है, यहाँ पर टॉप पोर्शन है, ये टॉप है, ये ओपन रहता है और बॉटम भी ओपन रहता है। तो इसको हम, यदि हम इसको पकड़ के खींचना चाहें यहाँ से, देखिए इस फेस से यहाँ से यदि हम ऊपर उठाना चाहें तो आसानी से उठ जाता है दिस. तो ये क्या है पूरा, एक यहाँ पर एक क्लोज भी होता है। यदि हम इसको रखना चाहें तो ऐसे क्लोज बॉन्ड में हम इसे बना सकते हैं। यदि हम इसको ओपन कर देते हैं तो ये this portion आराम से अलग हो जाता है, ओपन हो जाता है, उससे ब्रेक हो जाता है। तो इसमें हम क्या करेंगे, top portion bottom portion open होता है तो इसकी इंटरनल पार्ट में क्लीनिंग कर देंगे पहले, क्योंकि हमें इसके अंदर कंक्रीट फिल करना है। ओके, ये फर्स्ट प्रोसीजर है। क्या है कि जो स्लम्प कोन इसके अंदर हम क्या करेंगे, क्लीनिंग करेंगे सबसे पहले। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो कंक्रीट है, कंक्रीट को इसको डिफरेंट फोर टाइम में, मीन्स जो टोटल हाइट है थर्टी सेंटीमीटर है, इसको हम चार पार्ट में फिल करेंगे। मीन्स जैसे कंक्रीट है, देखिए आप यहाँ पर, जैसे ये क्या है, कंक्रीट है, हमने यहाँ पर पूरा कंक्रीट का मिक्सचर बनाया। ओके, हमने पूरा यहाँ पर कंक्रीट का मिक्सचर बनाया, या जो हमारे पास सैंपल है वहाँ, यहाँ से हम उठाएँगे उसको, इसमें फिल करेंगे। पहले हम क्या करेंगे, चार पार्ट में फिल करना है। ओके, तो यहाँ तक भर देंगे पहले हम, हमने कंक्रीटिंग यहाँ पर भर दी है, मीन्स फिल कर दी है। कंक्रीटिंग हमने यहाँ पर क्या की है, फिल की है पूरा कंक्रीट। मीन्स हमने क्या करना है, फोर पार्ट में पूरा फिल करना है, बॉटम टू टॉप, और ट्वेंटी फाइव टाइम टैम्पिंग है ना। तो जो हमारे पास जो टैम्पिंग रॉड है, ये टैम्पिंग रॉड है, इसको वर्टिकली जैसे ए है, हम टैम्पिंग रॉड को यहाँ पर लाएँगे। ओके, तो टैम्पिंग रॉड की हेल्प से हम इसको 25 टाइम हमें स्ट्रोक करना है। तो ये भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है कि जो टैम्पिंग रॉड है उसका डाया क्या है, उसकी लेंथ क्या है, जो स्लम्प कोन है उसकी वैल्यू क्या है, टॉप डाया क्या है, बॉटम क्या है, हाइट क्या है। ओके, तो इसमें हम 25 टाइम्स स्ट्रोक करेंगे और इसको चार फोर लेयर में हमें फिल करना है। ये वन लेयर हुई, इसके बाद हम सेकंड लेयर 25 स्ट्रोक टाइम के बाद सेकंड लेयर फिल करेंगे। ऐसे हम कंटिन्यूस में फोर लेयर में पूरा कंक्रीट इसमें फिल कर देंगे। आपको इसमें रुकना नहीं है, आफ्टर 25 स्ट्रोक आपको अगेन कंटिन्यूस में सेकंड लेयर, तो ये हमारी थर्ड लेयर। ओके, मीन्स हमें फोर टाइम्स में ये पूरा कंक्रीटिंग इसमें फिल करना है और ये लास्ट फाइनल फोर। इसके बाद हम टैम्पिंग रॉड को हटा देंगे यहाँ से, पूरा हमारा यहाँ पर कंक्रीट फिल हो जाएगा। और कंक्रीट फिल होने के बाद हम यहाँ फिर से अगेन टैम्पिंग करेंगे, इसको शार्प कर देंगे। मीन्स हमारा जो वैल्यू है ये जो कंक्रीट है पूरा स्लम्प में अंदर फिल कर दिया है। अब हम इसके बाद क्या करेंगे, कंटिन्यूअस में अब हमने बोला था आपसे यहाँ से हम इसको रोटेट करेंगे, टर्न करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा, यहाँ से ये भी ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद हम इसको बाई वर्टिकली इसको अप करेंगे तो जो इतना पोर्शन है स्लम्प, ये अपने आप ऊपर की साइड अपवर्ड होगा। मीन्स हम इसे खुद मैनुअली ऊपर करेंगे। जब इसे हम ऊपर मैनुअली करेंगे तो जो कंक्रीट है, कंक्रीट यहाँ पर बचेगा, मतलब कंक्रीट जो कौन शेप में यहाँ पर हमें दिखेगा, तो हो सकता है ये डिफरेंट शेप में दिखे। समझ लीजिए फुल यदि ये ऐसा आता है, देखिए ये होता है ट्रू शेयर, जो ट्रू स्लम्प होता है वो ये होता है। यदि इस शेप में आता है ऐसा, यदि इस शेप में आता है तो हमारा क्या होगा, ये ट्रू स्लम्प। तो इसको हमें मेजर भी करना है, तो हम देखिए टॉप हाइट क्या थी हमारी, ए है, तो यहाँ से हम डायरेक्ट स्केल की हेल्प से, अब तो डायरेक्ट इक्विपमेंट भी आते हैं, डायरेक्ट स्केल की हेल्प से इसको हम मेजर कर लेंगे, तो हमें पता चल जाएगा कि टोटल था ये थर्टी सेंटीमीटर और यदि ये ट्वेंटी एट सेंटीमीटर तो हमारा कितना स्लम्प आ जाएगा यहाँ पे, जैसे थ्री से जितना ये गैप है यही हमारा क्या है, स्लम्प है। देखिए अब आप पूरा प्रोसीजर मीन फाइनल वैल्यू भी आ जाएगी यहाँ से। जो प्रोसीजर है हमने क्या किया, यहाँ पे प्रिपरेशन किया, उसके बाद हमने यहाँ पर फिल किया, फिल करने के बाद हमने फोर टाइम्स में पूरा फिल किया कंक्रीट। इसके बाद इसमें ट्वेंटी फाइव टाइम स्ट्रोक भी एवरी लेयर में किए। उसके बाद हमने फाइनल इसको अपवर्ड किया स्लम्प को, तो डायरेक्ट हमें यहाँ पर कंक्रीट दिखेगा। तो कंक्रीट इस फॉर्म में दिखेगा, ये कोई स्लम्प नहीं है, कंक्रीट है कौन शेप में। तो ये यदि इस शेप में दिखता है तो क्या होता है हमारा ट्रू स्लम्प। यदि इस शेप में है तो क्या क्या बोलते हैं इसे हम, ट्रू स्लम्प। और इसकी जो वैल्यू मेजर करना है, कैसे करना है, डायरेक्ट देखिए हम स्लम्प यहाँ से हटाएँगे, स्लम्प को नेपिटस हटाएँगे तो ये कुछ नीचे की साइड आएगा क्योंकि मिक्स होता है। तो यदि ये बिल्कुल भी मिक्स नहीं होता है, है ना, ये बिल्कुल ऐसा ट्रू स्लम्प है, यदि ये बिल्कुल भी डाउन नहीं होता है तो उसे हम बोलेंगे जीरो स्लम्प। मीन्स यदि ये इस हाइट तक होता उसकी जो थर्टी सेंटीमीटर, यदि थोड़ा सा कम हो तो क्या है, ट्रू स्लम्प है। तो ये थर्टी जितना भी कम होगा, यदि टोटल हाइट कितनी है थर्टी, ये हुआ ट्वेंटी एट, तो two centimetre means twenty M M इसका स्लम्प आएगा। समझ लीजिए ये मेजर कितना आया, two centimetre means twenty M M. तो इसके लिए वैल्यू क्या हो जाएगी, स्लम्प की वैल्यू क्या हो जाएगी इसके लिए, स्लम्प वैल्यू क्या हो जाएगी इसके लिए ट्वेंटी एम एम। यदि ये आता ट्वेंटी सिक्स पर तो कितनी हो जाती, फोर्टी एम एम। तो देखिए हम इसमें देखते हैं कि जो फाइनल है कि ऑब्जर्वेशन टेबल हम बनाएँगे, है ना, कि कितनी वैल्यू आई, फाइनल रिजल्ट देखेंगे, जो ये डिफरेंस है वो हमारा फाइनल रिजल्ट होगा। क्या जो हमारा डिफरेंस है ये हमारा क्या होगा, फाइनल रिजल्ट होगा। और इसके बाद हम देखते हैं डिस्कशन कि देखिए इसमें जो different according to I S code, देखिए one one nine nine nineteen fifty nine, इसके अकॉर्डिंग जो स्लम्प की वैल्यू है डिफरेंट, जैसे हमारे यहाँ पर फोर्टी एम एम आई, ठीक है, तो देखिए हम फोर्टी एम एम के लिए कहाँ यूज होगा, concrete for piers and slab forty to fifty M M use होता है। ओके, यदि फोर्टी टू फिफ्टी एम के बीच में वैल्यू आती है तो आप यहाँ यूज कर सकते हैं। Concrete for canal lining seven to eighty M M, नॉर्मल आरसीसी बाइक के लिए 80 to 150 mm and mass concrete के लिए 20 टू 50 एम। ये सिंपल स्लम्प वैल्यू है जो हम डिफरेंट पर्पज आरसीसी स्ट्रक्चर के लिए सिंपल बाइक के लिए इसको यूज करेंगे। हम फिर से एक बार रिपीट कर लेते हैं कि जो हमें वर्केबिलिटी चेक करना है कंक्रीट की by slump cone apparatus, M वही है, हमें वैल्यू फाइंड आउट करना है, required apparatus this four time, procedure हमने आपको बता ही दी है कैसे करना है, ऑब्जर्वेशन और रिजल्ट और फाइनल डिस्कशन। हम आपको बता दें इसके जो कॉम्पिटेटिव क्वेश्चन आते हैं वो यहाँ से आते हैं। जो टैम्पिंग रॉड है इसकी लेंथ कितनी होती है, तो आप ध्यान कर लीजिए सिक्सटी सेंटीमीटर, टू फीट के आसपास। तो एम एम में कितना होगा, सिक्स हंड्रेड एम एम। और जो डाया होता है टैम्पिंग रॉड का कितना होता है, sixteen M M, means one point six centimetre. यदि हम इसको देखते हैं कि जो टॉप पोर्शन है स्लम्प का कितनी वैल्यू होगी इसकी, टेन सेंटीमीटर, बॉटम की ट्वेंटी सेंटीमीटर। यदि हम एम एम में बोलें तो इसे क्या बोल सकते हैं, हंड्रेड एम एम, इसको क्या बोलेंगे टू हंड्रेड एम एम, इसको क्या बोलेंगे थ्री हंड्रेड एम एम। तो ये सिंपल स्लम्प की स्लम्प एपेटस उसकी सिंपल वैल्यू है, उसका डायमेंशन है। और फिर टैम्पिंग रॉड बता ही दिया, तो यहाँ से कॉम्पिटेटिव एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं, तो आप पुराने question paper competitive exam question भी देख सकते हैं। और इस एक्सपेरिमेंट का हम आपको वीडियो भी शेयर करेंगे अभी, तो उसमें आप डायरेक्ट देखिए कैसे टेस्ट परफॉर्म हो रहा है। और इसको रिटर्न में लिखने के लिए आपको हम पीडीएफ फाइल अभी शेयर कर रहे हैं जो I S code के अकॉर्डिंग है, तो वो भी आप प्रैक्टिकल में लिख सकते हैं। इसके बाद हम कल नेक्स्ट टेस्ट देखेंगे कॉम्पैक्शन फैक्टर, वो भी वर्केबिलिटी के लिए होता है, तो इसको आप आज अच्छे से देख लीजिए और कुछ डाउट हो तो आप पर्सनली मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.